हेल्थ संबंधी जानकारी आपको मिलती रहे, इसलिए ज़रूरी है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। इस वीडियो में बताए गए उपाय और दवा से आपकी लंबाई ही नहीं कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। बस आपकी एज 21 साल से कम होनी चाहिए। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। ग्रोथहॉर्मोन एक प्रोटीन से बना हार्मोन है जो कि कोशिकाओं में विभाजन तथा ग्रोथ को स्टिमुलेशन को प्रभावित करके लंबाई को बढ़ाता है। खास बात यह कि 20 से 21 साल तक ही ग्रोथहॉर्मोन एक्टिव रहता है, उसके बाद ग्रोथहॉर्मोन एक्टिव नहीं रहता, इसलिए उसके बाद 20 से 21 साल के बाद लंबाई बढ़ाने के सारे उपाय बेकार हैं। लंबाई का बढ़ना ग्रोथहॉर्मोन के अलावा जीन्स पर भी निर्भर करता है। ग्रोथहॉर्मोन को 21 साल के पहले ही स्टिमुलेट करके लंबाई बढ़ा जा सकती है, उसके बाद नहीं। यानी अगर जिसकी लंबाई कम है तो 21 साल के पहले ही सारे प्रयास कारगर होंगे, उसके बाद के प्रयास उतने इफेक्टिव नहीं होंगे। 21 साल का हो जाने पर बोन के एपिफाइसिस जुड़ जाते हैं, इस वजह से लंबाई बढ़ाने के सारे उपाय 21 साल तक ही कारगर हैं। उसके बाद केवल पैसे की बर्बादी है और कुछ होने वाला नहीं है। क्या करना चाहिए कि लंबाई बढ़ सके और जो भी उपाय आप कर रहे हैं वो कारगर हो, तो ये सब उपाय आप करिए, लंबाई आपकी बढ़ेगी। हाइट बढ़ाने का तरीका कोई भी अपनाएं, नींद अत्यंत ज़रूरी है, क्योंकि यह इस समय यानी सोते समय बॉडी टिश्यू रिपेयर होते हैं और ग्रोथ के साथ निर्माण भी करते हैं। 8 से 10 घंटे तक सोने से शरीर में वृद्धि होती है, क्योंकि सोते समय ही एंटीबॉडी बनते हैं। क्योंकि देखिए छोटा बच्चा है वो 20 से 22 घंटे तक सोता है ना, इसलिए कि इसके शरीर में ग्रोथ और रिपेयर के काम फास्ट चलते रहते हैं, तो इसलिए प्रॉपर और बैलेंस नींद ज़रूरी है। आहार में प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा हो तो भी हाइट बढ़ाने में सहूलियत रहती है। विटामिन्स और मिनरल जैसे कि कैल्शियम भी इतना ही ज़रूरी है, इसलिए दूध, एग्स, पालक और दाल आपके आहार में होने चाहिए। कैल्शियम अधिक मात्रा में हो तो ज़्यादा अच्छा होता है, इसलिए कि कैल्शियम से बोन ग्रोथ होती है ना। तो इस तरह से प्रॉपर बैलेंस फूड सप्लीमेंट लें और लंबाई निश्चित बढ़ेगी। बस आपकी एज जो है 21 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी एज 21 साल से ज़्यादा है तो लंबाई बढ़ने की संभावना बहुत कम है। एग मतलब अंडा, हाइट बढ़ाने के लिए प्रोटीन युक्त आहार लेना चाहिए। अंडा प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत है। प्रोटीन युक्त आहार लेने से हमारी बॉडी की ग्रोथ अच्छी होती है और हाइट को बढ़ाने में हेल्प होती है, क्योंकि ग्रोथहॉर्मोन प्रोटीन का बना होता है। तो जो ग्रोथहॉर्मोन है वो एक प्रोटीन से बना हुआ हार्मोन है, इसलिए एग काफ़ी अच्छा सप्लीमेंट माना जाता है लंबाई को बढ़ाने के लिए, क्योंकि प्रोटीन से ही ग्रोथहॉर्मोन बनेगा। और अगर ग्रोथहॉर्मोन बनेगा प्रचुर मात्रा में, प्रॉपर मात्रा में, तो लंबाई निश्चित बढ़ेगी।
सोया, जो लोग शाकाहारी हैं उन्हें हाइट बढ़ाने का कोई अच्छा वेजिटेरियन फूड के बारे में सोचना पड़ रहा है तो शाकाहारियों के लिए हाइट बढ़ाने के तरीके में सोया एक बेस्ट ऑप्शन है। इसमें आपको काफ़ी मात्रा में अमीनो एसिड मिल जाता है जो कि ग्रोथहॉर्मोन बनाने में मददगार होते हैं। तो ग्रोथहॉर्मोन से आपकी लंबाई निश्चित बढ़ेगी। तो ग्रोथहॉर्मोन बने इसलिए ज़रूरी है कि जो बैलेंस फूड सप्लीमेंट में प्रोटीन की उचित मात्रा हो। तो इस तरह से आप सोया का यूज़ कर सकते हैं। और केला, केले में कुछ काम के केमिकल्स ढेर सारे पाए जाते हैं ना। केले में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो हाइट बढ़ाने में मदद करते हैं। आप डेली एक गिलास दूध के साथ दो केले अवश्य लें, जल्दी ही आपकी हाइट बढ़ती हुई नज़र आएगी। तो जो केला है उसके अंदर मल्टीविटामिन्स, मिनरल्स ढेर सारे पाए जाते हैं। और सबसे खास बात कि तुरंत आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है केला। छोटी सी उम्र में बच्चों को भारी वजन न उठाने दें, इससे भी ग्रोथ रुकने की संभावना होती है, क्योंकि जो बोन का जो एपिफाइसिस है उस पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, इसलिए एपिफाइसिस इनएक्टिव हो जाता है। और जब एपिफाइसिस इनएक्टिव हो जाएगा तो बोन की जो ग्रोथ है वो नहीं होगी, और जब बोन की ग्रोथ नहीं होगी तो आप चाहे जो उपाय कर लीजिए लंबाई नहीं बढ़ेगी, क्योंकि लंबाई बोन पे डिपेंड कर रही है। दिनचर्या नियमित रखें, सोने जगने खाने पीने का टाइम नियमित रखें, इससे शरीर के पोषण में आसानी होती है, हार्मोन बैलेंस रहता है। तो एक हार्मोन बैलेंस है तो दूसरे को बिगाड़ता नहीं। दिक्कत क्या है कि एक हार्मोन इम्बैलेंस होता है तो दूसरा हार्मोन भी इम्बैलेंस होने लगता है, और इस तरह से शरीर की पूरी मेटाबॉलिज्म इम्बैलेंस हो जाती है और उस वजह से ग्रोथ कम होती है। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की अगर बात किया जाए तो इन घरेलू उपाय में से जो आप कर सकते हैं उसको करें। और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं। पहली दवा है ओलियम जैक थर्टी, डेली दो बूंद सुबह जीभ पर लें। और दूसरी दवा है थायराइडिनम थर्टी, डेली दो बूंद दोपहर और रात को जीभ पर लें। और तीसरी दवा है पेटेंट आता है एस बी एल कंपनी का राइट हाइट की दो टैबलेट्स सुबह शाम जीभ पर रखें। तो इन तीन दवाओं के साथ साथ घरेलू उपाय करने से आपकी लंबाई नॉर्मल होगी और घबराने की कोई बात नहीं। अगर आपकी एज इक्कीस साल से कम है तो इन बताए गए घरेलू उपाय तथा इन तीन दवाओं से आपकी हाइट नॉर्मल हो जाएगी। तो इस तरह से आप इसको अपनाएं। और जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक भी करें।
आपने पूरा वीडियो देखा, आपको जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे और जानकारी बढ़ती रहे। Thank you, धन्यवाद।